मरते दम तक नहीं होगा कमर दर्द और घुटनों का दर्द, कभी नहीं होगी शुगर, कोलेस्ट्रॉल और दिल की बीमारियाँ, मोटापा और खून की कमी होगी बिल्कुल जड़ से दूर। नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे चमत्कारी नुस्खे को बनाकर दिखाएंगे। दोस्तों इस नुस्खे का सेवन यदि आप हर रोज करेंगे तो दोस्तों आपको इसके चमत्कारी नतीजे दिखाई देंगे। दोस्तों लाखों रुपए की दवाइयां भी इस नुस्खे के आगे फैल हैं, यानी लाखों रुपए की दवाइयां जितना काम करेंगी उतना ही काम ये नुस्खा भी करेगा। और इस नुस्खे को बनाने के लिए भी आपको सिर्फ तीन औषधियों की जरूरत पड़ेगी और ये तीनों ही सामग्री आपको अपने घर पर मिल जाएगी। दोस्तों इस नुस्खे को बनाकर खाने से आपका कमर का दर्द, जोड़ों का दर्द, घुटनों का दर्द बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगा, यानी आपको कभी दर्द की कोई समस्या नहीं होगी। आपके शरीर की हड्डियां वज्र के समान मजबूत बन जाएंगी और आपको हड्डियों से जुड़ा किसी भी प्रकार का दर्द नहीं होगा। दोस्तों इस नुस्खे को लेने से आप डायबिटीज जैसी बीमारियों को कंट्रोल में रख पाएंगे। इस डायबिटीज की बीमारी के जो कॉम्प्लिकेशन हैं उन सब से बचे रहेंगे। दोस्तों इस नुस्खे को लेने से आपके शरीर में खून की कमी का इलाज हो जाएगा, आपको एनीमिया की समस्या नहीं होगी, आपके शरीर का खून साफ होगा, शुद्ध होगा, जिससे कि आपके चेहरे पर नया ग्लो आ जाएगा। क्योंकि ये खून की गंदगी के कारण भी हमारे चेहरे की सुंदरता बिगड़ जाती है और जब आपके शरीर का खून साफ होगा तब आपका चेहरा चमक जाएगा। दोस्तों इस नुस्खे को लेने से कोलेस्ट्रॉल और दिल की बीमारियां आपके आसपास भी नहीं आएंगी, क्योंकि ये बैड कोलेस्ट्रॉल को दूर करेगा, अच्छे कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को बढ़ाएगा, जिससे कि आपको heart blockage या दिल की बीमारियों का सामना नहीं करना पड़ेगा। आप इस heart attack जैसी बीमारी से बचे रहेंगे। इतना कारगर है ये नुस्खा। और दोस्तों ये नुस्खा मोटापे को भी कम करने का काम करता है, आपकी पेट की चर्बी को मक्खन की तरह पिघलाने का काम करता है। इतना चमत्कारी है इस नुस्खे का सेवन। और दोस्तों ऐसा इसलिए है क्योंकि इसके अंदर जो हम तीन कारगर औषधियों का, तीन कारगर सामग्री का प्रयोग कर रहे हैं, वो सामग्री बहुत अधिक चमत्कारी है। दोस्तों पहली जो इसके लिए आपको सामग्री चाहिए वह चाहिए अलसी के बीज। दोस्तों अलसी के बीजों के फायदे हम बहुत जानते हैं। दोस्तों ये ओमेगा थ्री फैटी एसिड से भरपूर होते हैं, जो हमें दिल की बीमारियों और कोलेस्ट्रॉल जैसी बीमारियों से बचा कर रखते हैं, खून की कमी और हड्डियों की कमजोरी को दूर करते हैं। यानी हमारे शरीर के लिए अलसी के बीजों का बहुत सारे फायदे हैं। दूसरी जो इसके लिए सामग्री है वो है दोस्तों जीरा, cumin seed. दोस्तों चाहे मोटापे को कम करना हो, कोलेस्ट्रॉल को बैलेंस करना हो, डायबिटीज को कंट्रोल करना हो या खून की कमी का इलाज करना हो, इन सब में जीरा एक कारगर औषधि है और जो हमें हमारी रसोई के अंदर ही मिल जाता है। और तीसरी जो इसके अंदर सामग्री है वो है दोस्तों अजवाइन। दोस्तों अजवाइन को मोटापे का इलाज करने के लिए बहुत अधिक कारगर औषधि माना जाता है। दोस्तों आयुर्वेद में अजवाइन के बहुत सारे फायदे बताए गए हैं और एलोपैथी में भी बहुत सारी दवाइयों को बनाने के लिए इस अजवाइन का प्रयोग होता है। तो चलिए दोस्तों, आपको बताते हैं कि इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको इनकी कितनी कितनी मात्रा लेनी है। दोस्तों, मैं आपको सांकेतिक बताऊंगा, यानी आप यदि इसको अधिक मात्रा में बनाना चाहें तो इसी रेशो में आप इसको बढ़ा सकते हैं। जैसे आपने अलसी के बीज लेने हैं तीन चम्मच, दो चम्मच जीरा और दो चम्मच अजवाइन, यानी आप इन्हीं रेशो में यदि आप इस नुस्खे को बढ़ाना चाहें तो बढ़ा सकते हैं। जैसे पचहत्तर ग्राम अलसी के बीज, पचास ग्राम जीरा, पचास ग्राम अजवाइन, इसी रेशो में आप इसको कितनी भी मात्रा में बना सकते हैं। और दोस्तों, इन तीनों को आपने हल्का सा गर्म सेक लेना है जिससे कि ये अच्छी तरह से प्रॉपर हो जाए। अब इनको सेक कर, इनको पीस कर इनका चूर्ण तैयार कर लें। आप चूर्ण नहीं लेना चाहते तो ऐसे भी इनका सेवन करना कर सकते हैं। दोस्तों, अब आपने इनके एक चम्मच का सेवन हर रोज सुबह खाली पेट करना है। और दोस्तों, यदि आप ऐसा करेंगे तब आपके पेट की चर्बी मक्खन की तरह पिघल जाएगी। दोस्तों, आपका शरीर निरोगी बन जाएगा। घुटनों और जोड़ों के दर्द या कमर दर्द का आपको कभी सामना नहीं करना पड़ेगा। शुगर, कोलेस्ट्रॉल, दिल की बीमारियों से आप बचे रहेंगे। खून की कमी का भी इलाज हो जाएगा। तो दोस्तों, देर किस बात की है, आप भी इस नुस्खे को आज ही अपने घर पर बनाएं और इस नुस्खे का प्रयोग करें और अपने शरीर को बहुत सारी बीमारियों से बचा लें। अपने शरीर की इम्यून पावर, रोगों से लड़ने की शक्ति को बढ़ा दें, जिससे कि आप बहुत तरह की बीमारियों से बचे रहें। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।